दिव्य तेजमयो देवाः महावीरो महाबला, ज्ञान गुण भक्ति संगमो श्री हनुमते नमो नमः।
जय हनुमान संकट मोचन जय हनुमान।
केसरी नंदन तिहु जगवंदन अंजनी सुत बलधारी।
केसरी नंदन तिहु जगवंदन अंजनी सुत बलधारी।
संकट मोचन नाम तुम्हारा, संकट मोचन नाम तुम्हारा, हर संकट पे भारी।
जय हनुमान जय हनुमान संकट मोचन जय हनुमान।
जय हनुमान जय हनुमान संकट मोचन जय हनुमान।
संकट उसके निकट न आवे ले जो शरण तुम्हारी।
संकट उसके निकट न आवे ले जो शरण तुम्हारी।
संकट मोचन नाम तुम्हारा, संकट मोचन नाम तुम्हारा, हर संकट पे भारी। जय हनुमान जय हनुमान संकट मोचन जय हनुमान।
जय हनुमान जय हनुमान संकट मोचन जय हनुमान।
बाली ने पुनः दुस्साहस किया तो क्या होगा?
संकट मोचन जिसके साथ हो उसका बाली क्या बिगाड़ सकता है।
हमें उस बालक ने रोक लिया महाराज।
लज्जा नहीं आती तुम्हें ऐसा तर्क देते हुए?
माता और पिता की सेवा करने से भी पुण्य और फल की प्राप्ति होती है।
बहुत भारी हो रहा है।
आपका शुभ चिंतक हूं वानरराज।
आप मेरे सच्चे मार्गदर्शक हैं ऋक्षराज। मैं ये भली भांति जानता हूं कि भूत भविष्य की समस्त सूचनाएं आपके सिवा कोई नहीं दे सकता।
नहीं वानरराज, मैं कोई त्रिकालदर्शी नहीं हूं, किंतु अपने अनुभव से भविष्य में होने वाले बदलाव का संकेत अवश्य दे सकता हूं। मुझे पूर्ण विश्वास है कि भविष्य अति सुखद रहेगा।
मुझे भविष्य में किसी भी प्रकार की सुख की कोई अपेक्षा नहीं है ऋक्षराज। ना ही मुझे राज्य सिंहासन या सत्ता का कोई लोभ है। मैं तो केवल अपने उस अपमान का बदला लेना चाहता हूं जो मेरे भ्राता बाली ने अकारण मुझे दिए हैं।
भाग जाए यहां से, वरना
भ्राता, मैं किष्किंधा छोड़कर कहाँ जाऊंगा? भ्राता, भ्राता, भ्राता।
भाग।
वो बहुत दुखद समय था ऋक्षराज, जब मैं अपने भ्राता बाली को जीवित देखकर अति प्रसन्न हो रहा था और वो मेरे प्राणों का शत्रु बना यमराज की भांति मेरे सामने खड़ा था।
चिंता ना करे वानर राज, अब वही होगा जो आप चाहते हैं। सत्ता तो आपको पुरस्कार के रूप में मिलेगा। केवल धैर्य रखें, एक दिन स्वयं श्री हरि आपके साथ होंगे।
उसी क्षण की तो प्रतीक्षा है ऋक्षराज, जब स्वयं ईश्वर मेरे साथ न्याय करेंगे। बस उसी क्षण की तो प्रतीक्षा है ऋक्षराज, जब संसार को यह पता चले कि मैंने कोई भूल नहीं की थी, किष्किंधा की प्रजा को यह समझ आए कि मेरा कोई दोष नहीं था। मैं इस समस्त संसार को यह बता देना चाहता हूं कि मैंने जो कुछ भी किया अपने भ्राता के भले के लिए किया, लेकिन उन्होंने जो कुछ भी मेरे साथ किया केवल मुझे अपमानित करने के लिए किया, केवल मुझे अपमानित करने के लिए किया। मेरे लिए ऋक्षराज इससे बड़ा अपमान और क्या हो सकता है कि वो मेरा अग्रज होकर मेरी भार्या रूमा को अपनी भार्या बना लिया। उसे अपनी इस निर्लज्जता पर घृणा भी नहीं आई। रूमा के बिना अब मेरे जीवन का कोई अर्थ नहीं है। उसका एक घिनौना कृत्य देखकर मेरी इच्छा हो रही है कि इस ऋषिमुख पर्वत पर सदा सदा के लिए अपने प्राणों का त्याग कर दूं।
ऐसा ना कहें वानर राज, जो दूसरों को अपमानित करता है उसे स्वयं भी अपमानित होना पड़ता है। शायद आप ये नहीं जानते हैं कि केसरी नंदन हनुमान ने अप्रत्यक्ष रूप से बालिक को बहुत अपमानित किया है। महर्षि मतंग ने तो उसे श्राप दिया ही है, एवं हनुमान ने भी उसे चुनौती दे दी है। यहां तक कि उन्होंने उसके सैनिकों को यमलोक पहुंचा दिया है।
क्या केसरी नंदन हनुमान ऋषिमुख पर्वत क्षेत्र में है?
वो महर्षि अंगवाहन के साथ मतंग आश्रम में आए हैं।
परंतु ऋक्षराज, अचानक मतंग आश्रम में जाने का क्या अर्थ है?
हमें तो सूचना मिली थी कि केसरी नंदन हनुमान महर्षि अंगवाहन के आश्रम में रहकर शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं।
ठीक सूचना मिली है आपको, किंतु महादेव की कृपा से हनुमान का उचित अवसर पर महर्षि मतंग के आश्रम में आना हुआ है और उन्होंने बाली द्वारा बंदी शिष्यों को मुक्त कराया।
परंतु केसरी नंदन तो अभी बालक हैं, उन्होंने ये कार्य कैसे किया?
भविष्य में इस रहस्य को आप स्वयं समझ जाएंगे। मैं तो केवल यही कहूंगा कि त्रिदेव आपके सहायक हों। हनुमान उन्हीं शक्तियों में एक है।
रिछराज, पर वो मेरे पास कैसे आएंगे?
इसका निर्णय स्वयं महादेव करेंगे।
संकट मोचन जय हनुमान।
यह सब उन राक्षसों ने किया होगा।
संकट मोचन जय हनुमान।
भविष्य का निर्णय तो भविष्य में ही होगा देवर्षि, किंतु यह सत्य है, अमंगल में भी मंगल छुपा रहता है, जिसे हम समझ नहीं पाते।
नारायण नारायण, ये सत्य आप किसके संबंध में कह रहे हैं प्रभु? अमंगल तो बाली और सुग्रीव दोनों के ही साथ हुआ है। बाली शापग्रस्त है और सूर्यपुत्र सुग्रीव निर्वासित जीवन जी रहे हैं। अब तो उनकी भार्या भी उनकी ना रही। क्या दोनों के साथ ही मंगल होने वाला है?
बाली ने सत्य को जाने बिना सुग्रीव का अनादर किया है देवर्षि। आक्रोश में वह भूल गया कि सुग्रीव उसका शत्रु नहीं बल्कि शुभचिंतक है। इतना ही नहीं देवर्षि, उसने अपनी अनुज की भार्या को अपनी भार्या बनाकर महापाप किया है। अपने दुष्कृत्यों से उसने सहोदर को भी अपना शत्रु बना लिया है।
इसका अर्थ ये हुआ कि सुग्रीव आपके कृपा पात्र हो चुके हैं। केसरी नंदन हनुमान के माध्यम से आपने उनकी मदद की है।
अभी तो सुग्रीव और हनुमान का साक्षात्कार भी नहीं हुआ देवर्षि। ऐसे में हनुमान सुग्रीव के सहायक कैसे हो सकते हैं?
नारायण नारायण, आपकी लीला बड़ी रहस्यमयी है प्रभु।
हनुमान को ये प्रेरणा आपके सिवा कौन दे सकता है प्रभु?
क्या आपको हनुमान के बल, बुद्धि और विवेक पर संदेह है देवर्षि?
नारायण नारायण, रुद्र अवतार की शक्ति पे भला कौन संदेह कर सकता है माते? मैं तो केवल प्रेरणा की बातें कर रहा था।
हनुमान अपनी प्रेरणा स्वयं है देवर्षि। वो जो कुछ भी कर रहे हैं वो भविष्य का प्रशिक्षण मात्र है।
और यह क्रम तब तक चलता रहेगा देव ऋषि, जब तक श्री हरि अपने मनुज अवतार में मिल न जाए।
तो क्या हनुमान का ऋषिमुख पर्वत से कोई संबंध नहीं रहेगा प्रभु?
ऋषिमुख पर्वत ही हनुमान का कर्म क्षेत्र होगा देव ऋषि, और सुग्रीव उनके माध्यम होंगे।
नारायण नारायण, क्या अभी से हनुमान?
नहीं देव ऋषि, हमने जो कहा वह तो भविष्य का सत्य है। अभी तो हनुमान अपने गुरु महर्षि अंगवाहन के साथ आश्रम पहुंचे हैं।
ये क्या हो गया? किसने किया होगा ये सब? सारे सारे शिष्य कहाँ गए? हे महादेव, ये क्या हो गया? मुझसे क्या भूल हो गई प्रभु? ये क्या अनर्थ हो गया है प्रभु? हम देवताओं के पूजक हैं और राक्षस देवताओं के विरोधी हैं। इसी कारण सदैव हमारी उनसे शत्रुता बनी रहती है।
यह सब उन राक्षसों ने किया होगा। वही तो है हमारे शत्रु।
किंतु हनुमान, हम जाने बिना किसी को कैसे कह सकते हैं?
संकट मोचन जय हनुमान।
क्या वो राक्षस थे?
पता नहीं, वो छाया जैसे थे।
संकट मोचन जय हनुमान।
सदानंद, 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 सदानंद।
सुकेश, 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 अनल!
रुकिए गुरुदेव,
अब
मैं देखता हूँ।
तुम कहाँ जा रहे हो हनुमान? आश्रम में तो कोई भी नहीं है।
यहाँ नहीं गुरुदेव, मैं बाहर देखता हूँ।
हनुमान,
जी गुरुदेव।
बहुत दूर मत जाना। अत्याचार की पराकाष्ठा है ये। आज तक ऐसा दुस्साहस किसी ने नहीं किया। आज तक मैंने किसी को कोई कष्ट भी नहीं दिया, फिर कौन कर सकता है ऐसा उत्पात? कौन है मेरा शत्रु? कौन है मेरा शत्रु? कौन है मेरा शत्रु?
सदानंद, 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 सदानंद। सुकेश, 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 तरुण, तरुण, तरुण।
ये तो हनुमान का स्वर है।
सदानंद, मानस।
हनुमान, मिले वो लोग?
नहीं मिले गुरुदेव।
सुकेश, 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 सदानंद,
लगता है गुरुदेव आ गए।
हमारे हनुमान, हमारे।
मानस, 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 पता नहीं कहां चले गए सबके सब।
गुरुदेव, वो आ रहे हैं गुरुदेव।
तुम सभी ठीक तो हो? मैं पूछ रहा हूं, तुम सभी ठीक तो हो? शांत क्यों हो? किसने उजाड़ा है हमारे इस आश्रम को? इस पवित्र स्थान को अपवित्र किसने किया? कुछ कहते क्यों नहीं?
हमें छोड़कर मत जाइएगा गुरुदेव, कभी मत जाइएगा। उन्होंने हमें बहुत पीटा है गुरुदेव। किसी भी तरह से हम अपना प्राण बचा के आए गुरुदेव।
क्या वो राक्षस थे?
पता नहीं, वो छाया जैसे थे। कभी कभी वो अदृश्य हो जाते थे।
उन्होंने हमें सावधान किया था गुरुदेव, उन्होंने हमें सावधान किया था कि हम सभी आश्रम छोड़ दें, नहीं वो हमें मार डालेंगे।
हम भूखे प्यासे जंगल में थे गुरुदेव, हम आपके आने का मार्ग देख रहे थे।
इसका अर्थ है अवश्य वो मायावी राक्षस होंगे।
संकट मोचन जय हनुमान।
संकट मोचन जय हनुमान।
और तुम सभी भयभीत हो गए और इसी का लाभ उठाया है उन राक्षसों ने। आश्चर्य है, तुम सभी अत्याचार को सहन करते रहे। हमने तुम सभी को बताया था कि अत्याचार सहन करना भी एक अपराध है।
हम सभी विवश थे गुरुदेव।
इसका अर्थ ये हुआ कि मेरी शिक्षा में ही कोई कमी है, अन्यथा मेरे शिष्य कभी भी अत्याचार सहन नहीं कर सकते।
वो सब अभी कहाँ होंगे गुरुदेव? क्या हम उन्हें ढूंढ नहीं सकते?
अभी क्रोध करने का समय नहीं है। वो जब भी हमारे सामने आएंगे हम उनका सामना करेंगे।
वो अवश्य आएंगे गुरुदेव।
अब तो उनका काल ही उन्हें मेरे पास लेकर आएगा। अभी हम आश्रम की ओर चलते हैं, क्योंकि हमें आश्रम की पुनः स्थापना करनी है। चलो।
वो आ गए, वो आ गए गुरुदेव। यही है जिन्होंने हमें मारा था।
कौन है दोस्त? सामने आओ, सामने आओ, अन्यथा मैं तुम्हें समाप्त कर दूंगा।
हमें बचा लीजिए गुरुदेव, ये हमें मार डालेंगे।
ये तुम्हारा कोई अहित नहीं करेगा। मैं अभी अपने मंत्रोच्चारण से इसे समाप्त कर देता हूं। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
शिष्यों देखो, अब एकदम शांत हो चुका है। अब तुम्हें भयभीत होने की कोई आवश्यकता नहीं है।
ये स्थान हमारा है, छोड़ दो इसे।
हनुमान जय हनुमान, असुर निकंदन जय हनुमान। मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये।